नमस्कार दोस्तों, मैं हूं drsandeepsahu और आप सभी का इस चैनल Health And Ayurveda में स्वागत है। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे heartattack के बारे में। Heartattack Kya Hota Hai या heartattack किसे कहते हैं और heartattack आने पर क्या-क्या लक्षण होते हैं। तो वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करें ताकि इस प्रकार हेल्थ रिलेटेड जानकारी आपको मिलती रहे। और वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा क्योंकि इसमें हम जानेंगे कि heartattack किस कारण से आता है और heartattack से कैसे बचा जा सकता है। तो दोस्तों, आइए शुरू करते हैं आज के वीडियो को और जानते हैं कि heartattack Kya Hota Hai. हम सभी जानते हैं कि हमारा हार्ट पूरे शरीर में ब्लड की सप्लाई करता है और इस ब्लड के माध्यम से ही शरीर की सभी कोशिकाओं को पोषण और ऑक्सीजन मिलता है। और हमारा हार्ट या हृदय खुद अपने मांसपेशियों को भी खून के नलिकाओं या जिन्हें कोरोनरी आर्टरी कहते हैं के माध्यम से खून की सप्लाई करता है। हार्ट को ब्लड की सप्लाई करने वाले इन आर्टरीज या खून की नलिकाओं की संख्या तीन होती है और जब इन्हीं खून की तीन नलिकाओं या आर्टरी में से किसी एक आर्टरी में ब्लॉकेज हो जाता है और इस ब्लॉकेज के कारण खून के बहाव में रुकावट आ जाता है, जिससे हृदय की मांसपेशियों को खून नहीं मिल पाता है, जिससे हार्ट का वह हिस्सा धीरे-धीरे डैमेज होकर डेड होने लग जाता है और इस स्थिति को ही heartattack कहते हैं। मतलब इस स्थिति में खुद हार्ट की मांसपेशियों में खून की सप्लाई नहीं हो पाती है। और ऐसा इसलिए होता है क्योंकि हार्ट के मसल्स में खून की सप्लाई करने वाली आर्टरी में कोलेस्ट्रॉल के कारण ब्लॉकेज हो जाता है और ब्लॉकेज के कारण आगे खून का बहाव नहीं हो पाता है, जिससे हृदय का वह भाग नष्ट होने लग जाता है और इस स्थिति को ही heartattack कहते हैं। आइए अब जानते हैं कि heartattack आने पर क्या-क्या लक्षण हो सकते हैं। Heartattack आने पर सीने में बिल्कुल बीचों-बीच या थोड़ी बाईं तरफ अचानक से बहुत तेज दर्द उठता है। सीने में बहुत तेज दबाव जैसा महसूस होता है या भारीपन लगता है और कभी-कभी सीने का दर्द बाएं कंधे में या बाएं हाथ की ओर जाता है और कभी-कभी यह दर्द गले में या जबड़े की ओर भी महसूस होता है और पेट के ऊपरी हिस्से में भी महसूस होता है। Heartattack आने पर कई लोगों को पसीना आता है और कई लोगों को उल्टी भी लगती है। ये सभी लक्षण heartattack के आने पर होते हैं, लेकिन कई बार ये सभी लक्षण heartattack आने पर नहीं होते हैं और कई बार heartattack आने पर पेशेंट को किसी भी प्रकार का दर्द महसूस नहीं होता है। आइए अब जानते हैं heartattack किस कारण से होता है। Heartattack का मुख्य कारण ब्लॉकेज होता है। हार्ट को खून पहुंचाने वाले कोरोनरी आर्टरी में धीरे-धीरे जब चर्बी की परत जमा होते जाती है और जब यही चर्बी की परत बढ़ते-बढ़ते खून की नली को 70, 80 या 90% ब्लॉक कर देती है, तब ऐसे में धमनी के अंदर और अधिक दबाव बढ़ने से चर्बी के ब्लॉकेज की ऊपरी झिल्ली फट जाती है, जिससे एक केमिकल रिलीज होता है और यह केमिकल खून को तुरंत थक्के के रूप में जमा देता है, जिससे जो ब्लॉकेज 70, 80 या 90% था वह बढ़कर 100% हो जाता है, जिससे खून हार्ट के मसल्स को नहीं पहुंच पाता है और हार्ट के जिस हिस्से में और जितने हिस्से में खून की सप्लाई रुक जाती है वह हिस्सा धीरे-धीरे मृत होने लग जाता है। तो इस प्रकार ब्लॉकेज ही heartattack का मुख्य कारण होता है। heartattack से बचने के उपाय। जैसा कि हमने जाना, ब्लॉकेज के कारण ही heartattack होता है। अगर हम ब्लॉकेज को होने से ही रोक दें तो हम heartattack से बच सकते हैं। हार्ट के ब्लॉकेज के लिए सबसे ज़्यादा जिम्मेदार होता है कोलेस्ट्रॉल और ट्राइग्लिसराइड। कोलेस्ट्रॉल ये एक तरह का फैट होता है जो हमें नॉनवेज फूड आइटम्स के द्वारा मिलता है। इसके अलावा यह दूध की मलाई, दही, घी, बटर में भी उपस्थित होता है। इस प्रकार जो लोग अधिक नॉनवेज खाते हैं या अधिक क्रीम वाली या अधिक मलाई वाली दूध दही का प्रयोग करते हैं, उनमें कोलेस्ट्रॉल का लेवल ज़्यादा होता है और ये कोलेस्ट्रॉल धीरे-धीरे हमारे खून की नलियों में जमकर उनको पतला करता है और ब्लॉकेज बनाने लगता है। ठीक इसी प्रकार ट्राइग्लिसराइड भी एक प्रकार की फैट या चर्बी है जो सभी प्रकार के तेल में उपस्थित होता है। और जब हम अधिक तला हुआ यानी डीप फ्राइड आइटम या अधिक तेल वाला खाना खाते हैं या मूंगफली, बादाम, काजू इस तरह की चीज़ों में भी ट्राइग्लिसराइड उपस्थित होता है। जब हम इनका अधिक सेवन करते हैं तो ट्राइग्लिसराइड हमारे शरीर में धीरे-धीरे जमा होने लगती है और यह कोलेस्ट्रॉल के साथ मिलकर हमारे खून की धमनियों को पतला करने का काम करती है और ब्लॉकेज बनाती है। इस प्रकार कोलेस्ट्रॉल और ट्राइग्लिसराइड का एक निश्चित मात्रा से ज़्यादा होना हमारे शरीर के लिए नुकसानदेह होता है और ये ही आगे बढ़कर धीरे-धीरे ब्लॉकेज का कारण बनता है। कोलेस्ट्रॉल और ट्राइग्लिसराइड के बाद ब्लॉकेज का जो मुख्य कारण है वह है तंबाकू। सिगरेट, बीड़ी, खैनी, गुटखा, पान मसाला, जर्दा किसी भी रूप में तंबाकू का सेवन हमारे शरीर के लिए हानिकारक होता है, क्योंकि तंबाकू के सेवन के कारण हमारे खून की नलिकाएं अधिक चिपचिपी होने लग जाती हैं और उनमें कोलेस्ट्रॉल और ट्राइग्लिसराइड आसानी से चिपक कर ब्लॉकेज बनाने लग जाते हैं। इसलिए तंबाकू का किसी भी प्रकार से सेवन हमारे लिए ब्लॉकेज का कारण बनता है। इसी प्रकार हाइपरटेंशन मतलब बीपी के बढ़ने से और डायबिटीज़ यानी शुगर के बढ़ने से भी ब्लॉकेज के चांसेस ज़्यादा होते हैं, क्योंकि हाइपरटेंशन मतलब बीपी के बढ़ने से हमारी खून की नलिकाओं में अतिरिक्त दबाव या धक्का पड़ता है, जिसके कारण उनकी दीवारें कमज़ोर होने लगती हैं और ऐसे जगह में कोलेस्ट्रॉल और ट्राइग्लिसराइड आसानी से चिपक कर ब्लॉकेज बनाने लग जाते हैं। ठीक इसी प्रकार डायबिटीज़ या शुगर के कारण हमारी खून की छोटी-छोटी नलिकाएँ खुरदुरी होने लगती हैं और इस खुरदुरी सतह पर कोलेस्ट्रॉल और ट्राइग्लिसराइड आसानी से चिपकते हैं और ब्लॉकेज का निर्माण करते हैं। और इन सभी कारणों के अलावा heartattack का एक और प्रमुख कारण होता है, वह है स्ट्रेस, तनाव या टेंशन। जिन लोगों के हार्ट के कोरोनरी आर्टरीज में 70%, 80% या 90% ब्लॉकेज होता है और ऐसे व्यक्ति अगर ज़्यादा टेंशन लें, ज़्यादा गुस्सा करें या ज़्यादा दुख में या अचानक सदमा लगने पर इन तो ऐसे तनाव भरी परिस्थितियों में ऐसे लोगों में ब्लॉकेज की झिल्ली फटने का खतरा ज़्यादा रहता है और झिल्ली फटने से तुरंत एक मिनट में ही 100% ब्लॉकेज हो जाता है, जिससे उनको heartattack आ जाता है।
तो इस प्रकार स्ट्रेस या टेंशन, हाइपरटेंशन, डायबिटीज़, कोलेस्ट्रॉल और ट्राइग्लिसराइड को यदि कंट्रोल कर लिया जाए तो heartattack को आने से रोका जा सकता है। इसके लिए हमें अपने जीवन शैली में सुधार करने की आवश्यकता होती है। इसलिए heartattack से बचने के लिए अधिक कोलेस्ट्रॉल या ट्राइग्लिसराइड वाला खाना खाने की बजाय स्वस्थ और पोषक युक्त आहार लेना चाहिए। तंबाकू या अन्य किसी भी प्रकार का नशा नहीं करना चाहिए। प्रतिदिन कम से कम आधा घंटा योग, व्यायाम, प्राणायाम के माध्यम से शरीर को स्वस्थ रखना चाहिए और इनके द्वारा अपने शुगर और वजन को कंट्रोल में रखना चाहिए और ध्यान या मेडिटेशन के माध्यम से अपने तनाव को भी कम करने की कोशिश करनी चाहिए। तो इस प्रकार हम इन सभी बदलावों के माध्यम से heartattack को होने से रोक सकते हैं और अपने जीवन को बचा सकते हैं। तो दोस्तों, आज के लिए इतना ही। अगर आपको ये जानकारी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करें एवं चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करें। Thank you.